असलाम लेकूम वेलकम बैक तो मैं चैनल कैसे आप सब लोग आप सब लोग खैरियस रूंगे अलमदलिल आपकी तोहं के वज़े से हम सब भी खैरियस हैं ठीक टाक हैं और आज एक और रेसिपी के साथ मैं आगी हूं और आज की रेसिपी है मीठी टिक्यों की जो रजब की नयास भी कहलाती है रजब के महीने में हर किसी के घर में बन रह रजब की नयास दिल रही थी तो मैंने सोचा क्यों इसकी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर लों बहुत ही यमी बहुत ही मज़ेगी बनती है तो चलिए अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं इसके लिए हमें चाहिए हाफ कप दूध हाफ कप चीनी एक कप मैदा हाफ कप सूजी 2 टेबल स्पून घी हाफ टी स्पून इलाइची पौंडर तू टेबल स्पून पिसा खोप्रा वन एन-अ-फ टेबल स्पून तिल तो चलि अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले दूध लेंगे इसमें डालेंगे हाफ कप चीनी तू टेबल स्पून कुछे से मिक्स कर लेंगे अब लेंगे हम एक बोल इसमें डालेंगे एक कप मैदा 1.5 टेबल स्पून तिल 2 टेबल स्पून पिसा खोपरा 1.5 टीश्पून इलाइची पाउडर 1.5 कप सूजी अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसका डो रेडी कर लेंगे 2.5 टीश्पून झालेंगे स्पून झालेंगे 2.6 टेच्छे 2.6 टीश्पून 3.6 लेड़न 4.5 टीश्पून 5.6 टीश्पून जाल झाल प्रश और भूंग। कर दोलस्ता दो निल्यार कर दो हुआ है बार कि बार प्रिज काल कर दो फाइनल लुक हमारी आज की रेसिपी का मज़ेदार मीठी टिकिया तैयार है अंबर को भी बुलाते हैं टेस्टिंग के लिए असलाम लेकुम माई यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप सब लोग खेरियसे और आज जी शुमाईला ने बनाई हैं मीठी टिकिया और हम शाम में आए हैं और मार्शालला प्रेजन्टेशन तो देखें कितनी प्यारी है और मार्शालला एक और नए डिश हमें आज खाने को मिलेगी हमाई वालदा भी बनाती थी मीठी टिकियां बहुत मज़ेदार बनती थी आपको टेस्ट करके बताते हैं कि कैसी बनी है यह बिस्मिल्ला रख्माने रहीं इतने क्रिश्पी बन गया है नो बहुत ही मज़ेदार बहुत ही उसम मिस्मिल्ल क मेillas करा आ यह और ने प्यारी सेंदी सेंदी सूजी और मैदी की खुष्बु और सूजी की जादा बहुत प्यारी खुष्षबु और गर मै उसके महक होती है जब दर्वादा खोलो न मुझे सीडियों से खुश्बू आना शुरू हो जाती है कि किचन में कुछ पक रहा है वह मैं चल्दी से आती हूं कि क्या पक रहा होगा और यह आज बनी है इस अमेजिंग ऑसम मीठी और क्रिस्पी भी बहुत यमी है बहुत यमी है स्प्लेंड बनी है बहुत अला तला तु होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजे चैनल में नए है तो सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकन प्रेस कर दीजेगा ताकि मेरे आने वाली वीजियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके अपनी फीड़ जरूर दीजेगा कमेंट झाल